नमस्कार। अभी दो चार दिन के अंदर एक शब्द बड़ा गरमाया हुआ है, CET, कॉमन एलिजिबिलिटी एक टेस्ट, समान पात्रता परीक्षा। ये क्या है, क्या है ये और कौन सी एग्जाम इसमें कंडक्ट करवाई जाएगी और इसका सिलेबस क्या रहने वाला है और कौन-कौन से अभ्यर्थी जो है जिन्हें cet exam देना होगा और राजस्थान में अब इसे क्यों लाना पड़ रहा है, ये तमाम जो आपके क्वेश्चंस है, सारे क्वेश्चंस आज के इस सेशन के अंदर रहने वाले हैं। सबसे पहले आपने देखा कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, समान पात्रता परीक्षा। आपको बता दिया जाए राजस्थान में दो बड़ी संस्थाएं हैं जो एग्जाम कंडक्ट करवाती है। उन दो संस्थाओं में एक तो है दोस्तों आपकी R S M S S B, जिसे आर एस एस बी भी वर्तमान में बोला जाता है, दोनों ही नाम है। एक है आरपीएससी, यानी राजस्थान में बड़े-बड़े एग्जाम्स की अपन बात करें दोस्तों तो जैसे आरपीएससी एग्जाम लेते हैं, ग्रेड के एग्जाम आते हैं, ग्रेड के एग्जाम है, एसआई का एग्जाम है, है ना, तो ग्रेड का चाहिए, फर्स्ट ग्रेड है, सेकंड ग्रेड है, रीट है, सब इंस्पेक्टर एग्जाम है, तो ये सारे एग्जाम्स जो है ना वो सारी आपके आरपीएससी कंडक्ट करवाती है। यदि अपना बात करें आरएसएमएसएसबी की बात करें, इसमें कौन-कौन से एग्जाम, जैसे कि आपका वनपाल है, वन रक्षक है, है ना, अभियंता की है, वैकेंसी आती है, तो ये सारी आपका ये कर्मचारी चयन बोर्ड भी आप, मतलब ये बोर्ड वही आपका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, ये अजमेर में इसका मुख्यालय है, इसका जयपुर में मुख्यालय है, दुर्गापुरा जयपुर में है, घुंघरा घाटी अजमेर में। तो अब सवाल ये आ रहा है कि एक क्वेश्चन और भी कि cet exam होगा कब? देखो दोस्तों इसमें तीन लेवल रहेंगे, टेंथ लेवल पे भी CET रहेगा, यानी टेंथ पास पे भी भर्तियां आती है, तो वो अभ्यर्थी जिन्होंने टेंथ पास कर रखी है और टेंथ लेवल का है वो भी CET exam देकर। अच्छा कारण क्या था? देखो दोस्तों इसके <laughs> रीजन बड़े तगड़े तगड़े निकल के आएंगे, मैं आपको सारे बताऊंगा। पारदर्शिता, मतलब लूटपाट ज्यादा हो रही है, पेपर लाई लीक हो रहे हैं, पंगे हो रहे हैं, बस इन सबको रोकने के लिए CET का कैसे ये फॉर्मूला आजमाने की कोशिश की जा रही है, चलो बताता हूं आपको। देखिए सबसे पहली बात कि cet exam जो अभी होने की बात है वो कब होने जा रहे हैं। cet exam ग्रेजुएशन लेवल की अपना बात करें तो दिसंबर 2022 के अंदर होने की बात है। CET रीट लेवल की बात करें दोस्तों ये जनवरी 2023 में है, और सीनियर सेकेंडरी लेवल पर अपन बात करें तो ये फरवरी 2023 के अंदर एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। डेट अब तक CET exam की नहीं दी है, डेट नहीं बताई है, अप्रोक्सीमेट एक मंथ बता दिया है कि इसी मंथ्स के अंदर एंड के अंदर ये करवा दिया जाएगा, उनका ये दावा है। बाकी देखो संशोधन जो भी होगा जो कर्मचारी चयन बोर्ड की वेबसाइट पे आपको सारा मिल जाएगा। आगे की फैक्ट जो है मुख्य है वो क्या है? अच्छा एक बात आपको बता दूं, ये एग्जाम आरपीएससी के किसी भी पेपर में लागू नहीं होगा, ग्रेड थर्ड और उससे लो लेवल पर यह लागू होगा, इस बात का भी ध्यान रखना है। और खास बात, ग्रेड थर्ड और इससे जो आपका लो लेवल आपका होने वाला है उसके ऊपर ही केवल लागू होगा।
और नॉन टेक्निकल पोस्ट हेतु, यानी जो नॉन टेक्निकल पोस्ट है उसी में केवल आएगा। टेक्निकल जैसे जेएन वगैरह होते हैं ना, जैसे जेएन है, एएन है, ये एग्जाम होते हैं, तो ये टेक्निकल है, ये जिसमें ये आपके बीटेक वाले आ जाते हैं इसके अंदर, तो वो एग्जाम है ना उसके अंदर ये नहीं होगा। नॉन टेक्निकल एग्जाम उसी के अंदर होगा। वनपाल है, वन रक्षक है, लाइब्रेरियन है वगैरह वगैरह इन एग्जाम के अंदर। अच्छा, मेरिट जो बनेगी वो पंद्रह गुना पे बनेगी। दस हजार की भर्ती आई है तो दोस्तों इसके पंद्रह गुना ही लिए जाएंगे, ज्यादा भीड़ नहीं ली जाएगी। जिसने CET क्लियर कर रखा है उसी को लिया जाएगा। हाँ, अब फर्जी विद्यार्थी होते हैं जो पैसे देकर लग जाते हैं, उसको CET पास करने में भी जोर आएगा। हाँ, CET में फर्जीवाड़ा होने लग गया तो फिर भाई बस वही बात है कि चीकने घड़े सब बराबर हो जाएंगे, वही बात है। तो CET के अंदर ऐसा नहीं होना चाहिए। इसकी जो वैलिडिटी रहेगी, कई ऐसे हो जैसे ठल्लू राम जी आलसी आदमी बोले एक बार cet exam दे दिया, अब भाई साहब जिंदगी में चार पांच साल जब तक कंपटीशन करेंगे तब तक आपको एग्जाम देना ही नहीं है। नहीं, सिर्फ एक साल तक की वैलिडिटी है, उसके बाद भी उसकी वैलिडिटी समाप्त हो जाएगी। ये भी अपने आप में एक अच्छा फैक्ट है, गलत नहीं है, सही बात है, ये होने चाहिए। क्योंकि देखो अब कई करके बैठ जाते हैं तो फिर वही चलते रहेंगे, उनको हर बार उनको बस सब केवल एक लाइन में आ जाना चाहिए, बराबर हो जाना चाहिए। हाँ, कहीं ना कहीं पारदर्शिता के रूल तो बहुत अच्छे करने की कोशिश है, लेकिन हो तब की बहुत अच्छी बात है, हो तब मजे वाली बात है। अब देखो कुछ डेट्स अभी आगे बता रखी है, एग्जाम्स के लिए डेट हैं, अभी कौन कौन सी डेट जरा देखें। कंप्यूटर अनुदेशक वरिष्ठ दोनों आ जाएगी, इस बेसिक और वरिष्ठ दोनों है। बेसिक जो है वो अठारह तारीख को है, वरिष्ठ जो आपकी उन्नीस तारीख को है। अठारह उन्नीस जून को है, सारों में दो हज़ार बाईस की भर्ती, सीधी भर्ती है। प्रयोगशाला सहायक की जो है अट्ठाईस उनतीस तीस जून है, दो हज़ार बाईस में होने की संभावना है। ग्राम विकास अधिकारी वीडियो की बात है दोस्तों, नौ जुलाई, नौ जुलाई को इसकी डेट दे रखी है। हाउस कीपर की जो है सीधी भर्ती नौ जुलाई को डेट दे रखी है। कनिष्ठ अभियंता कृषि वाली जो है दस सितंबर की डेट दे रखी है। पुस्तकालय ग्रेड थर्ड जो है ग्यारह सितंबर दो हज़ार बाईस की दे रखी है। वनपाल की छह नवंबर की है और वन रक्षक की बारह व तेरह नवंबर की डेट्स कुछ यहां पर आपको दी हुई है। इन डेट्स के बारे में भी आप यहां पर देख सकते हैं। तो ये डेट्स आपको यहां पर प्रॉपर दी हुई है। अब सिलेबस को लेकर बात आती है कि CET में आपका पाठ्यक्रम सिलेबस आपका क्या रहने वाला है। दोस्तों जैसे ट्वेल्थ टेंथ के जो कॉमन सब्जेक्ट होते हैं वही यहाँ पर लागू होंगे। और जिस विद्यार्थी को टेंथ पास करने में भयंकर जोर आया था तो दोस्तों यहाँ पर भी भयंकर जोर आने वाला है, उसी तरीके से होगा। तो इसका पाठ्यक्रम रहेगा जीके रहेगा, जैसे मान लो आपका एनसीईआरटी टाइप जीके जो होता है, यानी कि एक कॉमन जीके जो रहेगा आपका, कॉमन कॉमन जीके यहाँ पर आपका आने वाला है, बिल्कुल बेसिक जीके जो रहेगा। हिंदी जो है थोड़ा दोस्तों, क्योंकि हिंदी तो आपको पता है यार, हिंदी की ग्रामर वगैरह इसके अंदर दी जाएगी, ग्रामर वगैरह जो हिंदी की। इंग्लिश है, इंग्लिश की भी यहाँ पर ग्रामर दी जाएगी। मैथ्स जो है वो आपकी दोनों प्रकार की मैथ्स यहाँ पर आएगी, जो टेंथ लेवल की मैथ होती है वो, और रीजनिंग जो है वो भी इसी लेवल की अच्छी लेवल की आएगी।
तो टॉपिक्स के बारे में भी यहाँ पर डिटेल आई नहीं अपने पास में, और जो डिटेल्स है सिर्फ सब्जेक्ट के बारे में, जीके होगा, मैथ्स होगी, हिंदी होगी, इंग्लिश होगी, रीजनिंग होगी, तो ये ये इसके अंदर आपके रखे जाएंगे। और बाकी कॉमन सवाल है आपके सारे बड़े बड़े सवाल जो थे वो मैंने यहाँ पर आपके क्लियर कर दिए। इसके अलावा भी आपका कोई क्वेश्चन रहता है, कोई सवाल रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, अन्यथा आपको कोने में एक नंबर दिया गया है nine eight seven five two zero one eight two five, आपको ये इन्फॉर्मेशन के लिए नंबर दिया गया है। तो इस पे व्हाट्सएप पे कोई भी जानकारी आप प्राप्त कर, कर सकते हैं। कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी समझ में नहीं आ रहा है और CET के सिलेबस के बारे में आपको जानना है, इसका पाठ्यक्रम चाहिए, कोर्स चाहिए, इसकी टेस्ट सीरीज चाहिए, तो सारा कुछ अपने पास अवेलेबल है। उसके लिए सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन में अपनी ऐप का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे जाना है और Dpsharma प्ले स्टोर से आपको ऐप डाउनलोड करनी है और उस पर सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। ओके, फिर मिलूंगा नई क्लास में नए जोश और रोश के साथ। जय हिंद, जय भारत।